मेरे से एक सवाल आया, सागर भाई क्या हम अपना DATA CENTER खोल सकते हैं क्या? ये DATA CENTER बीमारी क्या है? बीमारी तो नहीं है, मतलब ये DATA CENTER, DATA CENTER क्या होता है, इसके बारे में बात करने वाला हूं मैं। सवाल है ऐसे, मैं सबके आंसर दे रहा हूं अब जो भी अच्छा क्वेश्चन लग रहा है मुझे। DATA CENTER एक ऐसी बिल्डिंग या ऐसा गृह, ऐसा घर एक होता है, कमरा भी हो सकता है, एक बिल्डिंग भी हो सकती है, जिसके अंदर बहुत सारे सर्वर्स, स्टोरेज, एप्लीकेशन चलती है अंदर, बहुत सारे कंप्यूटर हों, उसको DATA CENTER बोलते हैं। एक DATA CENTER की बिल्डिंग के अंदर बहुत सारे ऐसे ब्लॉक रखे होते हैं, सर्वर्स रखे होते हैं, जो किसी कंपनी से जुड़े हुए होते हैं, किसी ऑनलाइन एप्लीकेशन से जुड़े हुए होते हैं, और वहां प्रोसेसिंग हो रही होती है, या तो प्रोसेसिंग हो रही है या तो डेटा का स्टोरेज हो रहा है। DATA CENTER में यही होता है। तो आप बोलेंगे सागर भाई ये DATA CENTER किस कंपनी के लिए बने हुए होते हैं? जैसे कि फेसबुक कंपनी है, फेसबुक कंपनी इतने सारे लोगों को सर्व करती है, कितने सारे लाखों करोड़ों लोग हैं फेसबुक पर, राइट? सभी लोग डेली स्टेटस डालते होंगे, इमेज अपलोड करते होंगे, वीडियो अपलोड करते होंगे, अपने गर्लफ्रेंड की, बॉयफ्रेंड की फोटो अपलोड करते होंगे। तो वो कहाँ स्टोर होती है? वो सर्वर्स पर स्टोर होती है। और ये एक सर्वर तो है नहीं, ये लाखों सर्वर होंगे, क्योंकि करोड़ों लोगों को ये सर्व कर रही है। तो इतने बड़े-बड़े सर्वर कहाँ रखे जाएंगे? तो वो रखे जाते हैं एक सेपरेट बिल्डिंग में, जहां पर सारा फेसबुक का डेटा स्टोर होता है बड़े-बड़े सर्वर्स में। अब सर्वर में सिर्फ डेटा स्टोर ही नहीं होता, ऑनलाइन एप्लीकेशंस भी चलती हैं, क्योंकि वहां सिर्फ हार्ड डिस्क नहीं है, वो एक तरह का कंप्यूटर ही है, वहां भी रैम है, वहां भी प्रोसेसर है। तो वो एप्लीकेशन क्या होती है, ऑनलाइन एप्लीकेशन क्या होती है? जो फेसबुक है ये भी एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है, एक, एक, एक सॉफ्टवेयर है ये भी। अगर आप देखें एक तरह से तो फेसबुक भी एक सॉफ्टवेयर ही है, जो कि आपके कंप्यूटर में उसकी प्रोसेसिंग नहीं हो रही है, लेकिन वो सर्वर पे उसकी प्रोसेसिंग हो रही है। सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग आपने पढ़ा होगा अपने स्कूल में, सर्वर, सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग मतलब जो भी स्क्रिप्ट हो रही है, जो भी वेबसाइट बन रही है, उसकी जो भी प्रोसेसिंग हो रही है, जो भी डायनामिक वेब पेजेस चल रहे हैं, जो कि स्थिर नहीं है, जो कि रुके हुए नहीं है, जिनके अंदर प्रोसेसिंग हो रही है, वो सब ऑनलाइन सर्वर पर चल रहे हैं। उन सर्वर को कहीं तो रखना पड़ेगा, उसी को DATA CENTER कहते हैं। आप मेरी बात समझ गए? ऑनलाइन एप्लीकेशन क्या-क्या हो सकती है? यूट्यूब भी एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है, फेसबुक भी एक ऑनलाइन एप्लीकेशन है। ये सारी सॉफ्टवेयर, जी, सारे वेबसाइट जो प्रोसेसिंग कर रहे हैं, जिसमें डेटा प्रोसेस हो रहा है, स्टेटस अपडेट हो रहे हैं, वो एक तरह के सॉफ्टवेयर ही हैं जो कि डेटा सर्वर पे चलते हैं। अब आपने बात की कि आप एक DATA CENTER कैसे खोल सकते हो, जरूरत क्या है? मेरा पहला क्वेश्चन आपसे है, जरूरत क्या है? ये उन लोगों को खोलना पड़ेगा जो एक ऐसी वेबसाइट चलाते हैं जिसमें डेटा प्रोसेसिंग हो रही है, और वो भी तब आपको DATA CENTER खोलना पड़ेगा कि जब आपकी कंपनी इतने बड़े स्केल की है कि आप दूसरे लोगों से सर्वर हायर नहीं कर सकते। अगर एक छोटी सी वेबसाइट चलाते हो जिसके, आ, कुछ हजार लोग, कुछ लाख लोग आते भी हैं, ज्यादा प्रोसेसिंग नहीं हो रही, तो आप रेंट पे मतलब हायर कर सकते हो किसी को बेसिकली। अमेजॉन की वेब सर्विसेज हैं, अमेजॉन के सर्वर को आप किराए पे ले सकते हो, अपना डेटा वहाँ स्टोर कर सकते हो। आपको खुद का DATA CENTER खोलने की जरूरत नहीं है। और मैं आपको बताऊँ, ऐसी बहुत बड़ी बड़ी कंपनियाँ हैं वेबसाइट्स वाली जो खुद का ही DATA CENTER इस्तेमाल नहीं करती, अमेजॉन के और थर्ड पार्टी सर्वर्स पर डिपेंडेंट हैं। वो सर्वर पर स्पेस खरीदती हैं क्योंकि उनको इतनी लागत लगाने की जरूरत नहीं है कि वो DATA CENTER खोलें, इससे तुमको प्रॉफिट कम हो जाएगा, इसलिए वो दूसरे लोगों के सर्वर पे डेटा स्टोर करती हैं। फेसबुक भी अमेजॉन से सर्वर उधार लेता है, मतलब उधार लेता है मतलब वहाँ सर्वर पे स्टोरेज उधार लेता है। बहुत सारे कंपनियाँ हैं, नेटफ्लिक्स वगैरह भी अलग अलग सर्वर से उधार लेती हैं, अमेजॉन का वेब सर्विसेज का, अमेजॉन सर्वर्स का इस्तेमाल करती हैं। तो कोई पॉइंट नहीं बनता DATA CENTER खोलने का। डेटा DATA CENTER खोलोगे भी तो इसमें इतने पैसे लगेंगे मेरे भाई, और प्रॉफिट नील बटा सन्नाटा, ज़ीरो, कोई प्रॉफिट नहीं, कोई मतलब भी नहीं, कोई यूज नहीं। और आप अगर कहते हैं कि भाई मैं अपना अलग इंटरनेट बनाना चाहता हूं तो उसका भी कोई मतलब नहीं बनता। इंटरनेट का मतलब ही है कि भाई सभी लोग कनेक्टेड हैं। आप अकेले, आपके घर में चाचा मामा ताऊ अगर कनेक्टेड हैं तो वो इंटरनेट नहीं है, वो एक छोटा सा नेटवर्क है, उसे आप इंटरनेशनल नेटवर्क या इंटरनेट नहीं बोल सकते। तो आपको पता चल गया कि आपको DATA CENTER कैसे खोल सकते हो, सर्वर लगाने पड़ेंगे, लेकिन खोलने का कोई पॉइंट नहीं बनता। वो मैंने एक्सप्लेन कर दिया क्यों बड़ी बड़ी कंपनियाँ नहीं खोलती, दूसरों से हायर कर लेती हैं। तो आपको क्या जरूरत है भाई, क्या पंचायत है आपको? <laughs> जेठालाल क्या पंचायत है या भाई, क्या पंचायत है ऐसे। चलो ठीक है, मैं आजकल ज्यादा देख रहा हूँ तारक मेहता का उल्टा चश्मा, घर में चलता रहता ना, क्या करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज जो कि आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। बहुत अच्छे कोर्सेज हैं, आप जरूर जरूर जाके ट्राई कीजिए। फेसबुक, Twitter, Instagram पर मुझे फॉलो कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.